एवं धर्म प्रेमी सज्जनों भगवान की जब प्रपा होती है तो कभी धर्म की सच्चाई को जानने का आउसर मिलता है मुसल्मानों के बीच में लगातार कई वर्सों से हम जा रहे हैं और भारत वर्स में एक नई प्रथा का प्रारम भकिया मैंने की जब जगत गुरू संकरा चार्ज भी मुसल्मानों के बीच में जाकर के उनके प्रेम को समझ सके और इसलाम की सच्चाई को जान करके इसलाम को सारी दुनिया में एक इंसानियत का सबसे बड़ा पाच सिखाने वाला धर्म मानने के लिए लोगों को समझावे जब लोग इसलाम को बेदर्ब मुसल्मान को बेदर्ब तलवार के जोर पर चलने वाला धर्म बताते हैं तो अगर शायद धर्पी में कोई दुखी होता होगा तो सबसे ज़्यादा दुख मुझको होता है ये न सच्चाई है और न कभी ये सच्चाई हो सकती है जिस इसलाम ने पहला कलमा ही कुरान सरीप का ये बताता है कि नहीं है इवादत के काबिल सिवाए परमात्मा के और कोई ला इल्लाह इल्लाह मुहम्मद रसूललाह भलाया बताईए बेदों का रस बेदों का रस निचोड करके मुहम्मद साहब ने परमात्मा की अबादत करके परमात्मा के पैगाम को एक ही कलमे में दे दिया इससे बड़ा ग्रंथ दुनिया में और क्या हो सकता है अगर कुरान के पहले कलमे को ही पढ़कर के हिंदों अपने धर्म का पालन करना चाहे तो उससे बड़ा धर्मात्मा शायद कोई नहीं होगा कुरान को हमने गहराईयों में जाकर के तो नहीं अन्वो किया लेकिन कुरान के मानने वालों के हिर्दे की गहराईयों में जाके देखा कि अगर इसलाम को पुरी दुनिया अगर सुरीकार कर ले तो इसमें कोई भुराई नहीं है इसलाम परमात्मा के दौरा बताया गया सिध्धानत है इसलाम किसी बेक्टी का अपना नियम नहीं है अपना सिधान पर नहीं है कुछ लोग भेद भाव पैदा करने के लिए इस धर्ती पर मुसल्मानों को बेदर्द कह देते हैं इसलाम को बुरा कह देते हैं मैं कहता हूँ उनसे बुरा इस दुग्यां में कोई नहीं है वो सैतान के बच्चे हैं खुदा के बच्चे नहीं है क्योंकि जहां तक मेरी अपनी पहुंच है हमने बेदों को पढ़ा पुरान को पढ़ा शास्त्रों को हिंदू धर्मकरंतों को पढ़ा उसके बाद में मुसल्मानों के बीच में जाना शूरू किया हमने मुसल्मानों से हाथ मिलाया तो हमारा बिरोथ किया गया ये अंडा खाने वालों से हाथ मिलाते हैं संक्रा चार्ज कैसे हैं अरे हमने कहा कि तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा है वो पाच बार अबादत कर लेते हैं खुदा की तुम घास खाते हो और एक बार भी बात नहीं करते हो तो तुम से बड़ा अधर्मी दुनिया में कौन है तुम अपने अधर्म को देखो किसी के पवित्रता के सिध्धानतों का बिरोध करना पहला अधर्म है आप क्या खाते हैं? कैसे रहتे हैं? अगर हमें आप दुखी नहीं करते हैं तो आप से बड़ा इंसान दुनिया में कोई नहीं है हम घास खाएं और आपके दिल को चोट पहुँचा हुएं तो हम से बड़ा अधर्मी कोई नहीं है दुनिया में कहने कातात पर इससर्फ एक है कि मैंने ये किया है कि ये मैं एक बात जो मैंने देखा है आप लोगों से जो प्रेम मुझे मिलता है लोगों पूचते हैं कि आप मुसल्मानों में क्यों जाते हो आप तो संकराचार जो हमने का कि भाई मुसल्मानों से पूछो कि हमसे इतना प्रेम क्यों करते हैं हमसे जो प्रेम करेगा हम तो जाएंगे का फिर क्या हम प्रेम नहीं करते क्या हमने का क्या हम तो तुम्हारी बीच में पैदा हुए और तुम मुसल्मानों से प्रेम नहीं करते, इसलिए हम तुम से प्रेम नहीं करते मैं आप लोगों के बीच में आकर के एक बात बताता हूँ कुछ समय से हिंदू धर्म के नाम पर कुछ संस्थाएं हिंदू मुसल्मानों में भेद पैदा करने के लिए कुछ ऐसा कार्ज किया जिसके उजे से आम हिंदू सिदा सादा हिंदू विचारा जाने ही नहीं पाता है इसलाम क्या है और सनातन धर्म क्या है सनातन धर्म और इसलाम में कोई भेद नहीं है और हिंदू धर्म तो कोई धर्म ही नहीं है सनातन धर्म धर्म है बुरी बात नहीं है इसलाम और सनातन में कोई भेद नहीं है क्योंकि परमात्मा एक है परमात्मा सब का है ये संदेश रिश्यो मुन्यों ने दिया और यही संदेश परमात्मा का भेजा हुआ संदेश सयम हमारे मुहम्मद सहाब ने इस पैगाम को दिया तो हम बेद भाव क्यों करें यहां पर भारत का मुसल्मान एक बात बिलकुल मैं असपस्ट बता रहा हूं आप से अगर भारत का मुसल्मान सो गया तो भारत सो जाएगा इसलिए भारत को जगाना है तो मुसल्मानों को जागते रहना पड़ेगा भारत जाग जाएगा पूरी दुनिया जाग जाएगी ये भी मैं जानता हूँ कि भारत के सच्चे हिंदुओं को जो सच्चे सनातन धर्मी हैं उनको मुसल्मानों से प्रेम चाहिए उनको मुसल्मानों से भेद नहीं चाहिए प्रेजी की भी मिल गई है सारी दुनिया में अगर इस गरंथ को पहुंचाया जाए और पहुंचाना चाहिए मैं तो मुसल्मानों से एक जरूर बात कहूंगा कि आप लोग एक चीज़ का ध्यान दें आप के पडोस में किस भी भाषा को जानने वाला ब्यक्ति रहता हो जजबी भाषा को कोशिश कीजिए कि आप इस कुरान जैसे पवित गंत को उसको उसकी भाषा में पहुंचाये और नहीं समय सारी दुनिया में एक कुरान पहुंचेगा तो सारी दुनिया में शान्ती होगी सारी दुनिया में अमन होगा और सारी दुनिया में ऐसे ही इतने प्रीमियों के बीच में संक्रा चार्ज को पहुँचने में और बोलने में कोई दिक्कत नहीं होगी शंकोच नहीं होगा आप लोग भी निडर हो जाईए आप लोग भी संकोच छोड़िए हम जानते हैं कभी कभी संकोच में कभी कभी इस देश के कुछ जो फिरका परस्त लोग हैं उनकी उल्टी सीदी और जनाओं में हम लोग एक दूसरे से मिलने ही पाते हम हाथ पसारे हुए आपके सामने कھड़े हैं आए हैं हम आपको गले से लगा रहे हैं लगाते हैं दिल भी मिलाएंगे गला भी मिलाएंगे अर जरूबद पढ़ गई तो आप लोगों के लिए दिल कटाने की और सिर कटाने के जूलद पढ़ जाये तो इसलाम की रक्षा के लिए संक्राचार आपका साथ देगा क्योंकि संक्राचार जानते हैं इसलाम धोका नहीं है संक्राचार जानते हैं इसलाम बर्बादी का रास्ता नहीं है संक्राचार को पता है कि जुबेद में लिखा है वही कुरान में लिखा है इसलिए हमारा धर्म नहीं छूटेगा हमारा धर्म और आगे बढ़ेगा अगर हम मुसल्मानों को अपना सगा मानते हैं तो मुसल्मान परमात्मा का बनाया है आदमी का नहीं हिंदू जो अपने उकेते वो भी जान ले कि वो परमात्मा के बनाये हैं तो मुसल्मानों से भेदभाव करना बंद कर दें और हमारी तरह सबसे प्रेम करें राक्तर लकनाज सब देखिए मैं अपरचित था जानता नहीं था और मैं बड़ा प्रशन हूँ कि वो समय निकाले और यहां आए उनको तो मैं धन्वाद क्या दूँ मैं तो यह चाहूंगा कि परमातमा उनको शक्त दे कि हम लोगों को सब को ऐसे ही सुन्दर दिब बड़ी सभाओं में समोधित करते हुए और हम लोगों के उपर वो स्वयम करपा बनाए रखें और हम उनके साथ रहेंगे जाए विजोत होगी सदा जीवन में उनका साथ देते रहेंगे इनी शब्दों के साथ जीवन में अब जब भी याद करेंगे जब तक मेरा शरीर है हम आपकी सभाओं में आते रहेंगे ओम शानती ही शानती ही शानती